फिर से स्वागत है आपका हमारे dailyvacancynews चैनल में। दोस्तों आज का विज्ञापन यहाँ पे जारी हो चुका है, जिसमें छत्तीसगढ़ के विभिन्न जिलों से यहाँ पे आवेदन आमंत्रित किया गया है दोस्तों। तो आज के इसी कड़ी में हम देखने वाले हैं यहाँ पे बहुत ही शानदार वैकेंसी जारी हुआ है दोस्तों, जिसमें कि बारहवीं पास से लेकर जो है ग्रेजुएशन तक के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों उसके बाद हम नेक्स्ट विज्ञापन देखने वाले हैं, लगभग तिरसठ पदों पर यहाँ पे रेगुलर पोस्ट के यहाँ पे भर्ती विज्ञापन जारी हो चुका है, जिसके संबंध में पूरी जानकारी आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं दोस्तों यहाँ आज का पहला विज्ञापन। तो कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला सुकमा द्वारा यहाँ पे आज का यह विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से यहाँ पे भर्ती लिया जाएगा। मुख्यमंत्री सुपोषण केंद्र में व्यक्तिगत सेवा प्रदाता के रूप में कार्य करने हेतु पात्र आवेदकों के लिए यहाँ पे सूचना जारी किया गया है, जिसमें बोला गया है कि इच्छुक आवेदक दिनांक 22 जुलाई 2022 को कार्यालयीन समय यानी कि साढ़े दस बजे से कक्ष क्रमांक तिरालीस महिला एवं बाल विकास विभाग कलेक्टर परिसर कुम्हाररास जिला सुकमा में स्वयं उपस्थित होकर अपना पंजीयन कराते हुए आवेदन प्रस्तुत करना है दोस्तों आपको। और यहाँ पे बोला गया है मुख्यमंत्री सुपोषण केंद्र छिंदगढ़ के लिए भी यहाँ पे पोस्ट जारी हुआ है, जिसमें सेवा का नाम देख सकते हैं, स्टाफ नर्स है, जिसके लिए एक पद यहाँ पे रिक्त है दोस्तों। इसमें निर्धारित एक मुफ्त वेतन आपको जो है प्रति माह बारह हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा। उसी प्रकार है केयर टेकर के लिए, जिसके लिए भी एक पोस्ट यहाँ पे जारी किया गया है, दस हज़ार इसमें वेतन है दोस्तों। निर्धारित आयु सीमा की बात करें तो दोनों में जो है अट्ठारह से पैंतीस वर्ष यहाँ पे दिया गया है। अगला है यहाँ पे कोंटा के लिए, जिसमें कि फीडिंग डेमोस्ट्रेटर के लिए एक पद है, सफाई कर्मी या फिर भृत्य के लिए एक पद है, चौकीदार के लिए यहाँ पे एक पद है दोस्तों। और इसमें पदों की संख्या सभी में लगभग एक एक पोस्ट यहाँ पे रिक्त है। निर्धारित शुल्क यानी कि प्रति माह आपको वेतन इसमें दिया जाएगा नए वाला यहाँ पे फीडिंग डेमोस्ट्रेटर के लिए दस हज़ार और सफाई कर्मी के लिए जो है नौ हज़ार और चौकीदार के लिए आपको छः हज़ार दिया जाएगा। इसमें भी आयु सीमा अट्ठारह से पैंतीस वर्ष यहाँ पे मांगा गया है। और यहाँ पे अगला है दोरनापाल के लिए, जिसमें कि स्टाफ नर्स, फीडिंग डेमोस्ट्रेटर, चौकीदार के लिए एक एक पोस्ट है। इसमें भी वेतन और आयु सीमा उसी प्रकार से दिया गया है दोस्तों। तो आप इसका अवलोकन करना चाहते हो तो कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं उपरोक्त पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या रखा गया है। तो स्टाफ नर्स के लिए जो है बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कोर्स यहाँ पे मांगा ही जाता है, जैसे कि मैं अपने प्रत्येक वीडियो में बताता हूँ दोस्तों। और फीडिंग डेमोस्ट्रेटर के लिए जो है योग्यता बोला गया है बीएससी होम साइंस में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। और केयर टेकर के लिए जो है दसवीं पास मांगा गया है, पियोन या फिर क्लीनर के लिए जो है आठवीं पास और जो है यहाँ पे चौकीदार के लिए पाँचवीं पास मांगा गया है दोस्तों। इसमें देख सकते हैं Official Website का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं Sukma dot G O V dot in पर आप विजिट करके जो है इस पीडीएफ का अवलोकन कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे नियम एवं शर्तें भी दिया गया है, इसका अवलोकन करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं।
यहाँ पे उपरोक्त पदों पर चयन की प्रक्रिया किस प्रकार से होगी उस पर बात करें तो यहाँ पे staff nurse, feeding demonstrator, care taker के लिए यहाँ पे बोला गया है कि वांछित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त प्रतिशत पर सौ अंकों का यहाँ पे वेटेज देते हुए अधिकतम देते हुए अधिकतम साठ अंक और पदानुरूप यहाँ पे अनुभव अगर है तो उससे अधिक अनुभव होने पर प्रत्येक वर्ष के लिए पाँच अंक यहाँ पे निर्धारित रहेंगे। अनुभव पर अधिकतम जो है पच्चीस अंक यहाँ पे दिया जाएगा। लिखित परीक्षा या फिर समूह चर्चा या फिर स्किल टेस्ट टेस्ट से संबंधित परीक्षा पर जो है आपको पंद्रह अंक यहाँ पे निर्धारित रहेगा। उसी प्रकार भृत्य चौकीदार के लिए हम बात करें तो वांछित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त प्रतिशत पर दस अंकों का वेटेज देते हुए अधिकतम देते हुए यहाँ पे अधिकतम पचहत्तर अंक आपको दिया जाएगा। और अनुभव अगर है तो उस स्थिति में आपको जो है यहाँ पे पच्चीस अंक यहाँ पे दिया जाएगा दोस्तों। और इसका अवलोकन आप कर सकते हैं। यहाँ पे बोला गया है विज्ञापन की विस्तृत जानकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला सुकमा के सूचना पटल पर यहाँ पे वेबसाइट जैसा कि मैंने बता दिया है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। चयन की प्रक्रिया कार्यवाही निम्नानुसार होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे आवेदन पत्र जमा करने का समय यहाँ पे साढ़े दस बजे से साढ़े बारह बजे तक का टाइम रहेगा। आवेदन पत्रों का परीक्षण का समय यहाँ पे बोला गया है साढ़े बारह बजे से डेढ़ बजे तक रहेगा। पत्र अपात्र की सूची का प्र, प्रकाशन जो है दो बजे तक कर दिया जाएगा। उसके बाद आप दावा आपत्ति का समय देख सकते हैं दोस्तों, ढाई बजे तक यहाँ पे दावा आपत्ति किया जाना है। उसका निराकरण जो है तीन बजे तक कर दिया जाएगा। मेरिट सूची का प्रकाशन जो है साढ़े तीन बजे किया जाएगा और इंटरव्यू का समय यहाँ पे चयन समिति के निर्णय अनुसार यहाँ पे किया जाएगा दोस्तों। और इसके अलावा आप यहाँ पे इस पीडीएफ का अवलोकन करना चाहते हैं तो जैसे कि मैंने बता दिया है टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में इसका डाउनलोड लिंक आपको प्राप्त हो जाएगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले विज्ञापन की तरफ। दोस्तों यहाँ पे अगला विज्ञापन निकल के आ रहा है कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी सह सचिव स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय द्वारा बलौदा बाजार भाटापारा द्वारा यहाँ पे जारी किया गया है दोस्तों, जिसमें कि यहाँ पे कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी बलौदा बाजार भाटापारा के नाम से जो है आपको इसमें आवेदन करना होगा। स्पीड पोस्ट या फिर पंजीकृत डाक के माध्यम से यहाँ पे आवेदन आमंत्रित किया गया है। इसके लिए अंतिम तिथि की बात करें तो जो है आपको जो है बीस जुलाई तक इसमें आवेदन करना होगा दोस्तों। तो यहाँ पे हम कौन कौन से विषय के लिए यहाँ पे व्याख्याताओं के लिए जो है यहाँ पे भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है तो यहाँ पे देख सकते हैं अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन, भौतिक, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, कला, अंग्रेजी, विज्ञान, कला के लिए जो है यहाँ पे विज्ञापन जारी किया गया है। कंप्यूटर शिक्षक के लिए भी यहाँ पे निकाला गया है दोस्तों। उसी प्रकार यहाँ पे देख सकते हैं व्याख्याता अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, जैसा कि मैंने अभी बताया उन सभी के लिए यहाँ पे विज्ञापन जारी हो चुका है दोस्तों। और इसमें आपको जो है अड़तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार तक का यहाँ पे वेतन आपको दिया जाएगा। योग्यता की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे व्याख्याता पोस्ट के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर संबंधित विषय में न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ उपाधि तथा बीएड प्रशिक्षण अनिवार्य यहाँ पे मांगा गया है। उसी प्रकार यहाँ पे शिक्षकों के लिए बात करें तो जो है मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषय में न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की उपाधि के साथ बीएड या फिर डीएलएड प्रशिक्षण तथा टीटी पूर्व माध्यमिक स्तर उत्तीर्ण यहाँ पे बोला गया है दोस्तों। उसी प्रकार यहाँ पे सहायक शिक्षक के लिए बात करें तो न्यूनतम पचास अंकों के साथ हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण एवं डीएलएड या फिर टीईटी उत्तीर्ण यहाँ पे बोला गया है। कंप्यूटर शिक्षक के लिए बीई IT या फिर कंप्यूटर साइंस अथवा एमएससी अथवा एमएससी आईटी कंप्यूटर साइंस प्रथम श्रेणी में आपका होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा यहाँ पे विज्ञापन जारी हो चुका है। इसका Download Link आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा दोस्तों, वो वहाँ पे इसका अवलोकन आप कर सकते हैं। अंतिम तिथि की बात करें तो जैसे कि मैंने बता दिया है बीस जुलाई तक आपको इस पर डाक के माध्यम से आवेदन करना होगा दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों इसी प्रकार से एक और नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। धन्यवाद।